हेलो दोस्तों, welcome back to baby health and care. आज के इस video me ham जानेंगे कि अपने बेबी के पाँच से सात महीने में आप बेबी को कौन सी ऐसी purees दे सकती हैं जो कि बेबी के लिए बहुत ही हेल्दी है और बेबी को ये काफ़ी पसंद आएगा, जिससे कि बेबी ज़्यादा खाना खाएगा। इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए क्योंकि वीडियो के एंड में हम puree से रिलेटेड कुछ ऐसी बातें बताएंगे कि बेबी को ये purees देते समय आपको कौन सी चीज़ें अवॉइड करनी है और किस चीज़ का ध्यान रखना है। तो चलिए फिर वीडियो शुरू करते हैं। न्यूबॉर्न बेबीज़ पाँच से छः महीने तक कम्प्लीटली माँ के ब्रेस्ट फीड पे डिपेंडेंट होते हैं और ब्रेस्ट मिल्क बहुत ही मीठा और टेस्टी होता है। तो इसके बाद आपको बेबी को ऐसा खाना देना चाहिए जो कि बेबी को मीठा लगे और टेस्टी भी लगे, ताकि बेबी वो खाने में इंटरेस्ट दिखाए और उस चीज़ को खाए। यहाँ पे ज़्यादातर गलती ये होती है कि ऑलमोस्ट सब लोग ये कहते हैं कि बच्चे के खाने की शुरुआत दाल के पानी या चावल के पानी से करना चाहिए। सबसे पहली बात तो ये कि एक साल से छोटे बच्चे को नमक या चीनी नहीं देना चाहिए। आप खुद ही इमेजिन करें कि अगर बेबी को दाल का पानी या चावल का पानी पिलाती हैं तो एक साल से पहले तो आप उन्हें नमक या चीनी नहीं दे सकते। तो बिना नमक चीनी के दाल का पानी या चावल का पानी एकदम टेस्टलेस हो जाता है, उसमें कोई टेस्ट ही नहीं होती है। ऐसी चीज़ अगर आप बेबी को स्टार्टिंग में देंगे तो हो सकता है कि बेबी को ये चीज़ें पसंद ना आए और इस वजह से वो बाकी चीज़ों को भी अवॉइड करे। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप फर्स्ट टाइम अपने बेबी को दाल का पानी या चावल का पानी पिलाती हैं तो फर्स्ट डे तो बेबी एक स्पून या दो स्पून पी लेगा, उसके बाद वो अवॉइड कर देगा क्योंकि उसमें कोई टेस्ट ही नहीं है जो कि बेबी को पसंद ही नहीं आएगा, तो बेबी नहीं खाएगा। नेक्स्ट टाइम अगर आप कुछ और बेबी को खिलाना चाहती हैं तो वो तो यही समझेगा कि नहीं, मम्मा तो मुझे वही चीज़ वापस से खिलाएंगी और वो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है, इसीलिए मैं ये नहीं खाऊंगा। और फिर बेबी दूसरे खाने को भी खाने के लिए अवॉइड करता है और इस वजह से उसकी पूरी सॉलिड फूड की जर्नी खराब हो जाती है, क्योंकि और भी चीज़ें खाने के लिए बेबी नखरे करता है, या फिर ऐसा हो सकता है कि शुरुआत में बेबी को खाना नहीं पसंद आया, इसीलिए वो दूसरी चीज़ों को भी ट्राई करने से मना करेगा। तो यहाँ पे मैं एक ही बात कहना चाहूँगी कि खाने की शुरुआत, बेबी का पहला खाना जो होता है वो बहुत ही टेस्टी होना चाहिए, इजी टू डाइजेस्ट होना चाहिए और ऐसा होना चाहिए जिसका टेस्ट बहुत ही मीठा और स्वीट हो, जो बेबी को पसंद आए। और फ्रूट्स एक ऐसी चीज़ है जो कि नेचुरली स्वीट होती है, उसमें आपको अलग से चीनी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। बेबी के पहले खाने के लिए एप्पल puree या बनाना puree सबसे बेस्ट है। I think banana puree अगर आप बेबी को दे तो ये ज़्यादा बेस्ट होगा, क्योंकि डॉक्टर भी इसे रिकमेंड करते हैं। बनाना बहुत ही हेल्दी होता है, इसमें पोटेशियम भी अच्छी मात्रा में होती है और टेस्ट में मीठा होने के कारण ये बच्चों को काफ़ी पसंद आता है।
बनाना puree बनाने के लिए आप गाय के दूध का इस्तेमाल करें। यहाँ पे ध्यान रखें कि बफेलो मिल्क का यूज़ ना करें, ये बच्चों को प्रॉब्लम कर सकता है, इसीलिए आप बेबी का खाना बनाने के लिए गाय का दूध का ही इस्तेमाल करें। एक बनाना लेकर उसे मैश कर ले, फिर उसमें थोड़ा सा दूध डालकर इसे हैंड ब्लेंडर से ब्लेंड कर लें। ध्यान रखें कि बेबी के लिए जो भी puree आप बनाएं वो एकदम स्मूथ और थोड़ी सी थिक बनाएं, जिससे कि बेबी को खाने में आसानी हो। पहले पहले तो बेबी दो से तीन चम्मच ही खाएंगे, या फिर हो सकता है कि बेबी एक ही स्पून खाए और उसके बाद ना खाए, लेकिन आप घबराएं नहीं, सेम फूड दो से तीन दिन आप ट्राई करें, बेबी को ये ज़रूर पसंद आएगा और बेबी की खाने की क्वांटिटी धीरे-धीरे बढ़ती जाएगी। सेकंड है एप्पल puree. एप्पल भी बच्चों को काफ़ी पसंद आता है और एप्पल बहुत ही हेल्दी भी होता है, जिससे कि बेबी को काफ़ी फ़ायदा भी होता है। एप्पल puree बनाने के लिए एप्पल को छोटे-छोटे पीसेस में काट ले और उसे स्टीम कर ले। ध्यान रखें कि एप्पल को बॉईल ना करें, बॉईल करने से उसका न्यूट्रिशन लेवल कम हो जाएगा, इसीलिए एप्पल को स्टीम कर ले और उसके बाद उसे ब्लेंडर से ब्लेंड करके puree बना ले। बेबी को ब्रेकफास्ट या लंच में आप ये puree दे सकती हैं। नेक्स्ट है मैंगो puree. मैंगो तो ऑलमोस्ट सबको ही पसंद आता है, वो टेस्ट में भी बहुत स्वीट होता है और उसकी puree भी बहुत टेस्टी होती है। आप मैंगो puree बनाने के लिए दूध का इस्तेमाल कर सकती हैं या फिर आप बिना दूध के सिर्फ पल्प से ही मैंगो puree बना सकती हैं। बच्चों को मैंगो puree देते समय कुछ बातों का ध्यान रखें, जैसे कि मैंगो puree सात महीने के बच्चे को ही दे, उससे छोटे बच्चों को मैंगो puree ना दे क्योंकि ये गैस बना सकता है, जिससे कि बेबी को गैस से प्रॉब्लम हो सकती है। अगर आप फर्स्ट टाइम अपने बेबी को मैंगो puree दे रही हैं तो उसे दो से तीन स्पून ही खिलाएं, इससे ज़्यादा ना खिलाएं। उसके बाद आप चेक करें कि बेबी को गैस की प्रॉब्लम तो नहीं हो रही है। अगर बेबी को गैस की प्रॉब्लम हो रही है तो आप मैंगो puree तुरंत स्टॉप कर दें, उसके बाद बेबी को ये ना दे। एक और चीज़ का ध्यान रखें कि मैंगो puree पहली बार ट्राई करें तो वो ब्रेकफास्ट या लंच में दे, रात के टाइम मैंगो puree ना दे। अगर मैंगो puree की वजह से बच्चे को प्रॉब्लम हुई तो रात में आपको ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है, इसीलिए इस चीज़ को ब्रेकफास्ट या लंच में ही बेबी को खिलाएं। अगला है अवाकाडो puree. ये भी काफ़ी हेल्दी होता है और ये puree भी बच्चों को काफ़ी पसंद आती है। अवाकाडो में थोड़ा सा दूध मिक्स करके उसकी puree बना ले और बेबी को ब्रेकफास्ट या लंच में खिलाएं। ये puree दो से तीन दिन आप बेबी को खिलाएं। अगर बेबी की खाने की क्वांटिटी बढ़ती है और बेबी अच्छे से खा लेता है, इसका मतलब है कि बेबी को ये पसंद आ रहा है और आप इसे कुछ दिन बाद वापस से बेबी को खिला सकते हैं। लेकिन अगर बेबी ना खाए या फिर बेबी को ये puree पसंद ना आए तो इसके बाद आप दूसरी puree बेबी को दें, ये चीज़ें कुछ टाइम के लिए अवॉइड कर दें। अगला है गाजर की puree. गाजर विटामिन और मिनरल से भरपूर होता है, ये बहुत ही फायदेमंद होता है खासकर बच्चों के लिए।
गाजर को छोटे-छोटे पीसेस में काट कर स्टीम कर लें, फिर इसमें थोड़ा सा दूध डालकर इसे ब्लेंड कर लें और एक स्मूथ और थिक पेस्ट बना लें। ये puree नेचुरली स्वीट होती है, जिस वजह से ये काफ़ी बच्चों को बहुत पसंद आती है और बच्चे बहुत ही चाव से इसे खाते हैं। नेक्स्ट है पपाया puree. बेबी के खाने की शुरुआती दिनों में आप उसे पपाया puree ना दें। बेबी को जब कुछ टाइम हो जाए खाना खाते हुए, यानी बेबी लगभग 7 महीने का हो जाए, तब आप ये puree बेबी को दे सकती हैं। पपाया puree बनाने के लिए आप दूध का इस्तेमाल ना करें, इस puree में आप पानी का यूज़ कर सकती हैं। अगर ये puree बेबी को पसंद आए तो इसे कंटिन्यू करें, अदरवाइज़ कुछ टाइम के लिए ये फूड को आप स्किप कर सकती हैं। तो ये सारे वो purees थे जो आप अपने बेबी के स्टार्टिंग दिनों में दे सकती हैं। तो चलिए जानते हैं आप puree के रिलेटेड वो इम्पोर्टेंट टिप्स। अगर आप अपने बेबी को puree देती हैं तो इस चीज़ का आप ध्यान ज़रूर रखें। अगर आपका बेबी 5 महीने से बड़ा हो गया है और आप उसके सॉलिड फूड की जर्नी को स्टार्ट करना चाहती हैं तो शुरुआत में आप बेबी को बनाना, एप्पल, अवाकाडो और कैरेट की puree दे सकती हैं। इसके बाद जब बेबी थोड़ा खाना खाने लगे उसके बाद से आप उसे मैंगो puree और पपाया puree दे सकती हैं। तो इस वीडियो में बस इतना ही। I hope कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा और वीडियो अच्छी लगी हो तो आपको पता ही है क्या करना है। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर हिट करें। Thanks for watching, bye bye.